नमस्कार, मैं अजय कुमार। मदरसा कानून की संवैधानिकता के प्रश्न पर सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि भारत में वैदिक पाठशालाएं हैं, बौद्ध मठ हैं जहां पर धार्मिक शिक्षा दी जाती है, मगर सबसे ज़्यादा प्रश्न मदरसों पर खड़ा किया जाता है। केवल मदरसों की धार्मिक शिक्षा के प्रति चिंता व्यक्त की जाती है, बौद्ध मठ और वैदिक पाठशालाओं पर नहीं। मदरसों, वैदिक स्कूलों और बौद्ध मठ जैसे संस्थानों को अनेक संस्कृतियों और धर्मों वाले देश यानी भारत में संवैधानिक सिद्धांतों के लिए खतरे के तौर पर नहीं देखा जाना चाहिए। यह सुप्रीम कोर्ट के शब्द थे। इस तरह की बातें करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने इशारों इशारों में यह बात साफ कर दी थी कि वह इलाहाबाद हाई कोर्ट की इसी साल मार्च महीने में दिए गए उस फैसले को खारिज कर देगा, जिसके तहत उत्तर प्रदेश में मदरसा की शिक्षा को रेगुलेट करने वाले साल 2004 में बने Uttar Pradesh board of Madrasa education act यानी उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा परिषद अधिनियम को असंवैधानिक, अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दे दिया गया था। और यही हुआ है। सुप्रीम कोर्ट की तीन जजों की बेंच ने, जिसमें justice D Y Chandrachud, justice G Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा शामिल थे, इन तीनों जजों की बेंच ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के उत्तर प्रदेश के मदरसा कानून पर दिए गए फैसले को रद्द कर दिया है, खारिज कर दिया है, जिसका मतलब यह बनता है कि उत्तर प्रदेश का मदरसा कानून संवैधानिक है, कॉन्स्टिट्यूशनल है। उत्तर प्रदेश में मदरसा शिक्षा को रेगुलेट करने के लिए साल 2004 से चल रहा Uttar Pradesh board of Madrasa education act constitutional है। यानी इलाहाबाद हाई कोर्ट के फैसले के बाद मदरसा शिक्षा के अस्तित्व पर जो प्रश्न चिन्ह लगा हुआ था, वह प्रश्न चिन्ह अब पूरी तरह से खत्म हो चुका है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा है, यह तब तक नहीं समझा जा सकता है जब तक मदरसा को ना समझा जाए, क्योंकि सारी अफवाहबाजी की बुनियाद यही होती है कि लोगों के बीच में मदरसा के बारे में बहुत गलत जानकारी फैलाई गई है। मतलब अगर मदरसा और मदरसा कानून को न समझा जाए तब तक सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा है वह सारी बातें अर्थहीन महसूस होंगी। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। मदरसा अरबी भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है शैक्षणिक संस्थान। जानकार बताते हैं कि मदरसा का मतलब यूनिवर्सिटी से भी लगाया जा सकता है। यूनिवर्सिटी मतलब यूनिवर्स ऑफ नॉलेज, और जो नॉलेज का यूनिवर्स होगा वहां पर केवल इल्म दीन नहीं होगा बल्कि इल्म दुनिया भी होगी। मतलब जहां पर ज्ञान का बंटवारा होगा, ज्ञान बांटा जाएगा, उस जगह पर केवल खुदा, भगवान या धार्मिक शिक्षा ही नहीं दी जाएगी बल्कि इस दुनिया से जुड़ी शिक्षा भी दी जाएगी। मदरसा के बारे में एक भ्रम फैला दिया गया है कि मदरसों को सरकार रेगुलेट और कंट्रोल नहीं करती है। muslman समाज रेगुलेट कंट्रोल करता है। muslman समाज जैसा चाहता है उसी तरीके से मदरसों को चलाता है। तो यह सच्चाई बिल्कुल नहीं है। संसद के पटल पर रखी जानकारी के मुताबिक साल 2018-19 तक देश भर में कुल चौबीस हजार मदरसे थे। इनमें से 60 प्रतिशत मदरसे केवल उत्तर प्रदेश में हैं। देश भर में मौजूद कुल मदरसों में से 19,000 मान्यता प्राप्त मदरसे हैं और 4,800 के करीब ऐसे मदरसे हैं जिन्हें मान्यता नहीं हासिल है। राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त मदरसों को मदरसा शिक्षा को रेगुलेट करने के लिए बनाई गई स्टेट बोर्ड रेगुलेट करती है। मदरसा शिक्षा को रेगुलेट करने के लिए बनाए गए स्टेट बोर्ड के कानून में अधिकार दर्ज है कि मदरसा के पाठ्यक्रम में राज्य के निर्देश के मुताबिक बदलाव किया जा सकता है और जिन मदरसों को मान्यता नहीं प्राप्त है, जो गैर मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, वह दारुल उलूम नदवातुल उलमा, दारुल उलूम देवबंद द्वारा निर्धारित पाठ्यक्रम को अपनाते हैं। भारत में जितने मदरसे मौजूद हैं उन्हें दो और कैटेगरी में भी बांटा जा सकता है। पहले हैं मदरसे दरसे निज़ामी और दूसरे हैं मदरसे दरसे अलिया। जो मदरसा दरसे निज़ामी है उसे लोगों के डोनेशन से चलाया जाता है और इन्हें राज्य द्वारा निर्धारित स्कूल education करिकुलम अपनाने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। जो मदरसे दरसे अलिया हैं उन्हें राज्य की मदरसा education बोर्ड जैसे उत्तर प्रदेश के मामले में कहा जाए तो उत्तर Pradesh board of madrasa education से मान्यता मिली होती है, क्योंकि इन्हें राज्य की संस्था से मान्यता मिली होती है, इसीलिए इनकी शिक्षा व्यवस्था को रेगुलेट करने का अधिकार राज्य के पास होता है। देश भर के 20 से ज़्यादा राज्यों के अपने मदरसा बोर्ड हैं। इन मदरसा बोर्ड को संबंधित राज्य सरकार प्रशासित करती है। मान्यता प्राप्त मदरसों में यानी कि रिकॉग्नाइज्ड मदरसों में शिक्षकों और अन्य अधिकारियों की नियुक्ति भी राज्य सरकार करती है। यानी यहाँ पर यह बात स्पष्ट है कि मान्यता प्राप्त मदरसों की शिक्षा को राज्य सरकार रेगुलेट और कंट्रोल कर सकती है। अब प्रश्न यह उठता है कि मदरसा में आखिरकार पढ़ाया क्या जाता है और किस तरह से पढ़ाया जाता है, क्योंकि लोगों के बीच यह भ्रम है और इस भ्रम को अफवाह की तरह फैलाया गया है कि मदरसों में केवल अल्लाह और खुदा के बारे में पढ़ाया जाता है, जबकि ऐसा नहीं है। Uttar Pradesh board of madrasa education act के साल 2004 के कानून में मदरसा education का मतलब बताते हुए लिखा गया है कि मदरसा शिक्षा का तात्पर्य अरबी, उर्दू, फारसी, इस्लामी अध्ययन, तर्कशास्त्र, दर्शन शास्त्र की शिक्षा से है। इसके अंतर्गत नॉलेज की ऐसी ब्रांच भी समय-समय पर शामिल की जा सकती है जिन्हें बोर्ड शामिल करने का निर्देश देगा। मतलब मदरसा शिक्षा का मतलब यह नहीं है कि जहां पर अल्लाह या खुदा या किसी पारलौकिक सत्ता के बारे में पढ़ाया जाता है, बल्कि अगर कानून के हिसाब से बात की जाए, जो बात कानून में लिखी गई है, तो बात यह बनती है कि मदरसा शिक्षा का मतलब यह हुआ जहां पर अरबी, उर्दू, फारसी भाषा पढ़ाई जाती है, जहां इस्लामी अध्ययन की पढ़ाई होती है, जहां तर्कशास्त्र और दर्शन शास्त्र की पढ़ाई होती है। इसके अलावा राज्य के बोर्ड को यह दायित्व बनता है कि राज्य अगर मदरसा में किसी नॉलेज ब्रांच को शामिल करने का निर्देश दे तो वह भी पढ़ाया जाएगा। और इसी आधार पर वह सभी मदरसे जो मान्यता प्राप्त मदरसे की कैटेगरी में आते हैं, जिन्हें राज्य के मदरसा बोर्ड के जरिए रेगुलेट किया जा सकता है, उन सभी मदरसों में एनसीईआरटी का पाठ्यक्रम लागू होता है। वहाँ अरबी, उर्दू, फारसी, इस्लामी अध्ययन, तर्कशास्त्र, दर्शन शास्त्र के साथ साथ हिंदी, अंग्रेजी, समाजशास्त्र, विज्ञान, मैथमेटिक्स, इतिहास, भूगोल जैसे आधुनिक विषय भी पढ़ाए जाते हैं। और जहाँ पर तर्कशास्त्र और दर्शन शास्त्र पढ़ाया जाएगा तो उसे कैसे आधुनिक नहीं कहा जा सकता है। अब बात करते हैं कि आखिरकार इलाहाबाद हाई कोर्ट ने किन आधारों पर उत्तर प्रदेश के board of madrasa education act को असंवैधानिक करार दे दिया था। इसी साल के 22 मार्च को इलाहाबाद की जस्टिस सुभाष विद्यार्थी और विवेक चौधरी की बेंच ने उत्तर प्रदेश के board of madrasa education act को तीन आधारों पर खारिज किया। मदरसा शिक्षा को खारिज करने का पहला आधार धर्मनिरपेक्षता के उल्लंघन से जुड़ा था। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने यह कहा कि मदरसा की शिक्षा धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन है, क्योंकि इस शिक्षा में विद्यार्थियों को इस्लामी शिक्षा लेने के लिए बाध्य किया जाता है। अगर आधुनिक विषय है भी तो यह तो वह अनुपस्थित हैं या वैकल्पिक तौर पर हैं, और सरकार का यह दायित्व बनता है कि वह धर्मनिरपेक्ष शिक्षा दे, ना कि धर्म के आधार पर शिक्षा। इसीलिए मदरसा शिक्षा धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन है, संविधान के बुनियादी ढांचे का उल्लंघन है। इलाहाबाद हाई कोर्ट के मुताबिक मदरसा शिक्षा की संवैधानिक स्थिति का दूसरा आधार शिक्षा के अधिकार के उल्लंघन से जुड़ा था, जिसके मुताबिक संविधान का अनुच्छेद 21 यह कहता है कि 6 से 14 साल के बच्चों को राज्य द्वारा अनिवार्य तौर पर मुफ्त में शिक्षा दी जाएगी। इसी आधार पर national commission for the protection of child rights ने हाई कोर्ट में यह तर्क दिया था कि मदरसा की शिक्षा में मुफ्त में शिक्षा तो दी जा रही है, मगर गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं दी जा रही है, मानक वाली शिक्षा नहीं दी जा रही है, इसीलिए यह संविधान द्वारा मिले शिक्षा के अधिकार का उल्लंघन है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने इस तर्क को अपना लिया था। इलाहाबाद हाई कोर्ट का मदरसा की शिक्षा को असंवैधानिक करार देने का तीसरा आधार इस बात से जुड़ा हुआ था कि डिग्री देने का अधिकार यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को मिला हुआ है, जबकि मदरसा की शिक्षा के अंतर्गत मदरसा बोर्ड से डिग्री मिलती है। यह केंद्र के कानून का उल्लंघन है। इन तीनों आधार पर इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मदरसा की शिक्षा को असंवैधानिक करार दे दिया था। इसकी वजह से उत्तर प्रदेश के सारे मदरसों का भविष्य अधर में लटका हुआ था। अब आप बात समझ पाएंगे और अब बात करते हैं कि इस मसले पर आखिरकार सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में क्या कहा है और जो 70 पेज का फैसला है उसका निचोड़ क्या कहता है। मदरसा की संवैधानिकता के पक्ष में खड़े होकर दलील देने वाले वकीलों ने सुप्रीम कोर्ट से यह कहा कि मदरसा का कानून मुख्य तौर पर इस प्रश्न का हल है कि मदरसा में शिक्षा का मानक क्या होगा, मदरसा का पाठ्यक्रम क्या होगा। मतलब मदरसा का कानून मदरसा की शिक्षा को रेगुलेट करने के लिए राज्य की विधायिका ने बनाया है। अल्पसंख्यक संस्थानों को रेगुलेट करने के लिए बना इस तरह का कानून संविधान के अनुच्छेद 25 से लेकर 30 के प्रावधानों के अनुकूल है, जहां पर यह कहा गया है कि अल्पसंख्यक समाज की अपने लिए शिक्षण संस्थान खोलने और उसे प्रशासित करने का अल्पसंख्यक समाज को अधिकार है। साथ ही साथ राज्य को भी अधिकार है कि वह कानून बना करके उन संस्थाओं को रेगुलेट कर सके। कानून के जरिए राज्य को यह अधिकार मिल जाता है कि अल्पसंख्यक संस्थानों में धर्मनिरपेक्ष गतिविधियों को बरकरार रखा जाए, शिक्षा के मानकों को बरकरार रखा जाए। तो मदरसा कानून के जरिए राज्य को यही हक मिलता है और इस लिहाज से देखा जाए तो यह धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन नहीं है। मदरसे की संवैधानिकता के पक्ष में खड़े इन वकीलों ने यह भी दलील दिया कि भारत के संविधान से निकलती धर्मनिरपेक्षता एक तरह की सकारात्मक अवधारणा है, मतलब पॉजिटिव कॉन्सेप्ट है, जहां पर सभी धर्मों के साथ समान व्यवहार किया जाता है। संविधान के अनुच्छेद 25 से लेकर के 30 में यह साफ तौर पर दर्ज है कि भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों को शिक्षण संस्थान स्थापित और प्रशासित करने का अधिकार मिला हुआ है। मदरसा शिक्षा के लिए मदरसा कानून बना करके राज्य की विधायिका ने अल्पसंख्यकों की शैक्षिक अधिकारों की रक्षा के लिए सकारात्मक कार्रवाई की है। मतलब, मतलब इस आधार पर भी देखा जाए तो यह धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन नहीं है। मदरसा कानून के संवैधानिकता के पक्ष में खड़े वकीलों ने यह भी दलील दिया कि मदरसा में धार्मिक शिक्षा दी जाती है, ना कि धार्मिक निर्देश। मतलब मदरसा में religious education दिया जाता है, ना कि religious instruction. भारत के संविधान का आर्टिकल 28 ऐसे किसी भी शिक्षण संस्थान को जो पूरी तरह से स्टेट फंडेड हो या पार्शियली स्टेट फंडेड हो, वहां पर religious instruction देने पर प्रतिबंध लगाता है। religious instruction का मतलब यह हुआ, धार्मिक निर्देश का मतलब कि किसी विशेष संप्रदाय या संप्रदाय के सिद्धांत, अनुष्ठान, अनुष्ठान समारोह या पूजा के तौर तरीकों को बताया जाए। मतलब इन सारे तौर तरीकों पर, इन सारे चीज़ों पर प्रतिबंध लगा हुआ है। इसे धार्मिक निर्देश की कैटेगरी में रखा जाता है। आर्टिकल 28 के तहत इसकी मनाही है। मगर आर्टिकल 28 में किसी भी शैक्षणिक संस्थान में धार्मिक शिक्षा देने पर प्रतिबंध नहीं लगता है। मतलब अगर शैक्षणिक संस्थान राज्य द्वारा वित्त पोषित है, मतलब स्टेट फंडेड है, राज्य द्वारा मान्यता प्राप्त है, वहां पर भी धार्मिक शिक्षा दी जा सकती है।
धार्मिक शिक्षा का मतलब है कि धर्म की चिंतन पद्धति, धर्म के दार्शनिक पक्ष से विद्यार्थियों को अवगत कराया जाए। यह सब करते हुए विद्यार्थियों की फ्री थिंकिंग को ना मारा जाए। यह विद्यार्थियों पर निर्भर है कि वह धर्म की शिक्षा के बारे में अपना क्या निर्णय लेते हैं। आर्टिकल 28 के मुताबिक वैसे शिक्षण संस्थानों पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है जहां पर किसी धर्म के दर्शन, किसी धर्म की संस्कृति, किसी धर्म के साधु, संत, प्रॉफिट और इनकी शिक्षा के बारे में अध्ययन अध्यापन होता है। यानी इस आधार पर भी देखा जाए तो मदरसा कानून धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन नहीं करता है। सुप्रीम कोर्ट ने मदरसा कानून की संवैधानिकता के पक्ष में खड़े वकीलों की इन सभी दलीलों को संविधान की धर्मनिरपेक्षता के साथ सुसंगत पाया। इसीलिए ना तो मदरसा कानून को धर्मनिरपेक्षता का उल्लंघन करते हुए पाया और ना ही संविधान की बुनियादी ढांचे का उल्लंघन करते हुए पाया। यानी कि जो इलाहाबाद हाईकोर्ट ने कहा था वो यहां पर गलत साबित हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने मदरसा कानून की सुनवाई के दौरान कहा था कि उत्तर प्रदेश मदरसा शिक्षा परिषद के साल 2004 के कानून की धारा 20 के मुताबिक राज्य को बहुत ज़्यादा शक्तियां मिली हुई हैं ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि मदरसा में भी शिक्षा की बुनियादी गुणवत्ता बरकरार रखी जाए। इसी धारा से राज्य को यह शक्ति मिलती है कि अगर राज्य की शिक्षा के संबंध में तय की गई सार्वजनिक नीति के तहत मदरसा में शिक्षा नहीं दी जा रही है तो मदरसा की शिक्षा में जरूरी बदलाव किया जाए। अगर धार्मिक शिक्षा भी दी जा रही है तो वहां पर भी मानकों को सुनिश्चित करने का अधिकार राज्य को मिला हुआ है। अंत में सुप्रीम कोर्ट ने 70 पेज के अपने फैसले में निष्कर्ष देते हुए लिखा कि मदरसा का कानून मदरसा बोर्ड द्वारा मान्यता प्राप्त मदरसों में दी जाने वाली शिक्षा के रेगुलेशन का काम करता है। मदरसा कानून राज्य के सकारात्मक दायित्व के मुताबिक है। मदरसा कानून से यह सुनिश्चित किया जा सकता है कि मान्यता प्राप्त मदरसा में पढ़ने वाले विद्यार्थी काबिलियत का वह मुकाम हासिल कर सके जिससे वह समाज में सक्रिय तौर पर भाग ले सकें और गरिमापूर्ण जीवन जी सके। और जो बात एनसीपीसीआर यानी बाल संरक्षण आयोग यानी कि नेशनल चाइल्ड प्रोटेक्शन वालों ने कही थी कि यह आर्टिकल 21 है जिससे शिक्षा के अधिकार के अधिनियम का उल्लंघन होता है, उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 21 है जिससे शिक्षा के अधिकार अधिनियम यानी राइट टू education के कानून निकलता है, तो आर्टिकल 21 ए और शिक्षा के अधिकार के कानून दोनों को धार्मिक और भाषाई अल्पसंख्यकों की अपनी पसंद के शैक्षणिक संस्थान स्थापित करने और उसे प्रशासित करने के अधिकार के साथ मिलाकर ही पढ़ना चाहिए। मतलब आर्टिकल 21 ए और शिक्षा के अधिकार कानून से ऐसा कुछ भी नहीं निकलता है कि मदरसा कानून खारिज कर दिया जाए। मदरसा कानून में यह साफ तौर पर दर्ज है कि अगर शिक्षा गुणवत्तापूर्ण नहीं दी जा रही है, संवैधानिक मान्यताओं के अनुरूप नहीं दी जा रही है, तो राज्य उसे रेगुलेट कर सकता है। इसलिए शिक्षा का अधिकार का कानून का सहारा लेकर के मदरसा कानून को खारिज नहीं किया जा सकता है, इसे असंवैधानिक नहीं बनाया जा सकता है।
मदरसा बोर्ड राज्य सरकार की स्वीकृति से ऐसे नियम बना सकता है जिससे यह सुनिश्चित हो सके कि धार्मिक अल्पसंख्यक शिक्षण संस्थान अपने अल्पसंख्यक चरित्र को खत्म किए बिना अपेक्षित मानकों को अपनाते हुए शिक्षा दे सकें। मदरसा कानून का केवल एक प्रावधान जो फाजिल और कामिल जैसी उच्च शिक्षा की डिग्रियों के रेगुलेशन से जुड़ा है, वही अवैधानिक करार दिया गया, क्योंकि यह अधिकार यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन को भी मिला हुआ है, यानी कि यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन के अधिकार के साथ इसकी टकराहट हो रही थी। केवल इसी एक प्रावधान को अवैधानिक करार दिया गया। अब ये अब मैंने पूरी बात बता दी, यह पूरा फैसला रहा और अब उम्मीद यही की जा सकती है कि आप तक बात पहुंची होगी। शुक्रिया।
The Wire के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।